हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज सुबह की तेरह बड़ी खबरें, तेरह बड़ी अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। और आज है 21 जनवरी 2021। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं आज की कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स। और जैसे कि आप थंबनेल के ऊपर भी देख रहे होंगे, इसके अलावा और भी अपडेट्स आपको देखने को मिलेंगी। ठीक है, HPU B.ED counseling से रिलेटेड एक अपडेट है, ठीक है, और पंचायत सचिव भर्ती से रिलेटेड अपडेट है, स्कूलों के लिए अपडेट है, एचआरटीसी भर्ती के भी न्यूज़ है, ठीक है, केंद्रीय विश्वविद्यालय, ठीक है। चलिए अभी मैं आपको पूरी अपडेट्स यहाँ पे बताता हूँ, ठीक है। इसके अलावा और भी अपडेट्स आपको देखने को मिलेंगी इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। चलिए ये रही दोस्तों पहली अपडेट, सरकार कृषि कानूनों के डेढ़ साल स्थगन को तैयार, साझा समिति करेगी विचार, किसान संगठनों से सुलह के आसार। तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है दोस्तों। किसान संगठनों और सरकार के बीच बुधवार को दसवें दौर की वार्ता में बीते छप्पन दिन से जारी गतिरोध खत्म होने के आसार दिखे। सरकार ने बातचीत में तीनों कृषि कानूनों पर एक से डेढ़ साल तक रोक लगाने और इस बीच साझा समिति का गठन कर विवाद सुलझाने का प्रस्ताव रखा है। किसान संगठनों ने सरकार के इस प्रस्ताव पर विचार का आश्वासन दिया है। आंदोलनकारी अब 22 जनवरी को होने वाली ग्यारहवें दौर की बैठक में सरकार के प्रस्ताव का जवाब देंगे। विज्ञान भवन में दोपहर दो बजकर पैंतालीस मिनट पे जो है शुरू हुई बैठक में कृषि मंत्री ने किसान संगठनों के समक्ष प्रस्ताव रखते हुए कहा, सरकार कानूनी वाप, कानून वापसी की जगह इसे स्थगित करने का प्रस्ताव दे रही है। इस बीच एक कमेटी का गठन कर सभी पक्षों को शामिल किया जाएगा। तो ये यहाँ पे कहा गया है। और ट्रैक्टर रैली पर आदेश से इनकार, कहा पुलिस का मामला वही तय करे। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो है गणतंत्र दिवस पर किसानों की ट्रैक्टर रैली को लेकर कोई आदेश देने से इनकार कर दिया है। कोर्ट ने बुधवार को कहा, हम पहले भी कह चुके हैं कि यह पुलिस का मामला है, यह आपको देखना है। ठीक, तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत दिनों से ये वहाँ पे चला हुआ है कृषि कानूनों को लेकर। और विशेषज्ञों पर सवाल उठाने से खफा कोर्ट। शीर्ष अदालत ने कहा, किसान भले बैठक में ना जाएं, तोहमत ना लगाएं। तो ये कुछ यहाँ पे कहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। हिमाचल में कोरोना के छप्पन नए मामले, प्रदेश में जो है बुधवार के छप्पन नए मामले आए हैं। सिरमौर में सोलह, शिमला में ग्यारह, कांगड़ा में ग्यारह, चंबा में चार, लाहौल स्पीति में तीन, कुल्लू में दो, सोलन में चार, हमीरपुर में चार और ऊना में एक नया मामला सामने आया है। तो ये दोस्तों कोरोना की कुछ लेटेस्ट अपडेट है। और अगर आप ऑफिशियल अपडेट देखना चाहते हो तो आप मेरे Telegram चैनल के ऊपर विजिट कर सकते हो। Telegram चैनल का नाम है Bharatupdates. उसके ऊपर आपको जितने भी मैं नोटिफिकेशन अपलोड करता हूँ वो भी आपको मिल जाएंगे, पीडीएफ आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और इसके अलावा आप मुझे ट्विटर के ऊपर ही फॉलो कर सकते हो। ट्विटर की आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर अभी तक आपने मेरा दूसरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसे भी सब्सक्राइब कर सकते हो, ब्लॉग वाला चैनल है, ठीक है। ऊपर आई कार्ड में आपको लिंक प्रोवाइड हो जाएगा, ठीक है, I card check कर लेना।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। तीसरे और अंतिम चरण में हिमाचल की ग्यारह सौ सैंतीस पंचायतों में मतदान आज। तो ये छः हज़ार चार सौ सत्तावन पोलिंग पार्टियों की तैनाती, सभी मतदान केंद्रों को किया जाएगा सैनिटाइज। प्रधान बनने की चाह में उतरे प्रत्याशी को नसीब हुआ सिर्फ एक वोट, अपना एक वोट। तो देखते हैं क्या है यहाँ पे। तो राज्य में पंचायती राज संस्थाओं के तीसरे और अंतिम चरण के चुनाव के लिए वीरवार सुबह ग्यारह सौ सैंतीस पंचायतों में सुबह आठ से शाम चार बजे तक मतदान होगा। इसके बाद जो है चार से पाँच बजे जो है कोरोना संक्रमितों और होम क्वारंटीन मतदाता वोट डालेंगे। पंचायतों में मतदान के बाद वोटों की गिनती होगी और देर शाम तक नतीजे भी घोषित होंगे। इस दौरान जिला परिषद और पंचायत समिति के बारह सदस्यों के लिए मतदान होगा। इसके लिए इनके चुनाव नतीजे बाईस जनवरी को घोषित होंगे। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। और बड़ा बंगाल बंगाल में नहीं होगी पोलिंग बूथ की स्थापना, तो ये आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, ठीक है। और इस साइड देखते हैं, प्रधान बनने की चाह में उतरे प्रत्याशी को नसीब हुआ सिर्फ अपना वोट। पंचायत में प्रधानी की चाह लिए चुनावी रण में उतरे एक प्रत्याशी को अपना ही वोट नसीब हुआ। तो ये यहाँ पे बात हो रही है। और लेकिन पंचायत चुनाव में केवल अपना ही वोट मिलने की खूब चर्चा हो रही है। पंचायत में दस उम्मीदवार मैदान में थे, इसमें दो सौ नवासी मत हासिल कर जो है इन्होंने जीत पाई है। चलो इसका क्या हमें कर लेना है, ठीक है। चलो मैंने मैंने आपको बता दिया। चलो नेक्स्ट अपडेट ये रही। प्रदेश के निजी कॉलेजों में फर्जी दाखिलों की जांच शुरू। नियामक आयोग ने बीते तीन साल के दाखिलों का रिकॉर्ड किया तलब। तीन वर्ष पहले हुए दाखिलों का डिग्री आवंटन की संख्या से होगा मिलान। कई कॉलेजों ने दी प्रिंसिपलों की गलत जानकारी। तो आठ निजी विश्वविद्यालय ने कुलपतियों को अयोग्य करार देने के बाद अब निजी शिक्षण संस्थान नियामक आयोग ने हिमाचल प्रदेश के निजी कॉलेजों में फर्जी दाखिलों की जांच शुरू कर दी है। आयोग ने कॉलेजों से बीते तीन साल के दाखिलों का रिकॉर्ड तलब किया है और तीन वर्ष पहले हुए दाखिलों का अब डिग्री आवंटन की संख्या से मिलान किया जाएगा। प्रदेश के कई निजी शिक्षण संस्थानों पर फर्जी दाखिले देने के आरोप लगते रहे हैं। शिक्षा विभाग में ढाई सौ करोड़ से अधिक राशि के छात्रवृत्ति घोटाले को भी फर्जी दाखिलों से ही अंजाम दिया गया। बीते दिनों मानव भारतीय विश्वविद्यालय में फर्जी डिग्रियां देने का खुलासा भी हुआ है। इन सभी मामलों को देखते हुए निजी शिक्षण संस्थान जो है नियामक आयोग ने निजी कॉलेजों के फर्जी दाखिलों को जांचने का फैसला यहाँ पे लिया है। तो ये कुछ तो यहाँ पे अपडेट है। शिक्षा विभाग में छात्रवृत्ति घोटाले को फर्जी दाखिलों से ही दिया गया अंजाम। कई कॉलेजों ने प्रिंसिपलों की गलत जानकारी दी। तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है, पूरा पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। केबी में तेईस जनवरी से फिर शुरू होंगी ऑनलाइन कक्षाएं, अध्यापकों और स्टाफ को आना होगा स्कूल। तो केंद्रीय विश्वविद्यालय सर्दियों की छुट्टियों के बाद तेईस जनवरी को सबसे पहले जो है खुल जाएंगे और लेकिन स्कूलों में सिर्फ शिक्षक और स्टाफ ही आएगा, कक्षाएं ऑनलाइन ही चलेंगी। केंद्रीय विद्यालय प्रबंधन यहां कक्षाएं चलाने के लिए राज्य सरकार के निर्देशों का पालन करेंगे। राज्य सरकार ने स्कूलों में कक्षाएं शुरू करने का फैसला लिया है और एसओपी भी जारी कर दी है। राज्य सरकार सरकार ने जो है एक फरवरी से स्कूल खोलने का फैसला लिया है। इसमें शीतकालीन स्कूलों स्कूल जो है पंद्रह फरवरी से खुलेंगे। इसमें पाँचवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं की कक्षाएँ चलेंगी। निजी स्कूलों ने इसके लिए तैयारी भी शुरू कर दी है और फॉलो करते हुए स्कूल खोले, यहाँ पे एसओपी का पालन किया जाएगा और स्कूल खोले जाने को कह दिया है। राजधानी शिमला के सरकारी केबी और निजी स्कूलों में पंद्रह फरवरी से पहले ही तरह रौनक लौट जाएगी। केंद्रीय विद्यालय की छुट्टियां समाप्त होने के बाद तेईस जनवरी से ही पहले तेईस जनवरी से पहले ही बारहवीं कक्षा तक के ऑनलाइन कक्षाएं चलाना शुरू हो जाएंगी। तो ये एक इम्पोर्टेंट अपडेट है, ये आप पढ़ सकते हो यहाँ पे। ठीक, चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। एच आर टी सी को मिलेंगे चार सौ चालक, भर्ती शुरू। कोरोना काल के बीच शिमला में मंडलीय कार्यशाला तारा देवी के लिए जा रहे ड्राइविंग टेस्ट। आठ सीसीटीवी कैमरों से रखी जा रही ड्राइविंग टेस्ट पर नज़र। हर रोज़ कार्यशाला में सौ से अधिक प्रतिभागी दे रहे टेस्ट। 200 मीटर के ट्रैक पर ट्रैक पर लिया जा रहा ड्राइविंग टेस्ट। तो एचआरटीसी को जल्द ही 400 चालक मिलेंगे। चालकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। शिमला की मंडलीय कार्यशाला तारादेवी में प्रतिभागियों के ड्राइविंग टेस्ट लिए जा रहे हैं। पारदर्शिता बनाए रखने के लिए आठ सीसीटीवी कैमरों से निगरानी रखी जा रही है। रोजाना सौ से अधिक प्रतिभागी यहाँ ड्राइविंग टेस्ट दे रहे हैं। एचआरटीसी के महाप्रबंधक नवीन कपलस की अगुवाई में ड्राइविंग टेस्ट के लिए कमेटी गठित की गई है। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। ये रही एमडी एमएस आयुर्वेद की मेरिट सूची जारी। दोस्तों एचपी की तरफ से जारी की गई है। उनतीस को होगी काउंसलिंग, ठीक है। तो इनकी जो है मेरिट सूची जारी कर दी है। एक सौ इकतीस उम्मीदवार हैं और आयुर्वेदिक पीजी कॉलेज पपरोला की छप्पन सीटों के लिए उनतीस जनवरी को काउंसलिंग होगी। यह कॉलेज है पपरोला में ही होगी, ठीक है। विश्वविद्यालय ने काउंसलिंग को लेकर तैयारी पूरी कर ली है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। हेडमास्टर बनने को सत्रह फरवरी तक मांगे आवेदन। तो उच्च शिक्षा निदेशालय ने जो है हेडमास्टर की पदोन्नति के लिए टीजीटी और पदोन्नत प्रवक्ताओं से सत्रह फरवरी तक आवेदन आमंत्रित किए हैं। ऐसे टीजीटी जो अप्रैल 2010 से पहले प्रवक्ता बन चुके हैं, उन्हें बिना आवेदन किए ही हेडमास्टर के पद पर पदोन्नत करने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। उच्च उच्च शिक्षा निदेशक ने कहा कि फैक्स या ईमेल से आवेदन स्वीकृत नहीं होगा। संबंधित प्रिंसिपल और हेडमास्टर से सत्यापित करवाने के लिए के लिए बाद ही आवेदन करने को कहा गया है। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, ठीक, हेडमास्टर बनने के लिए। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। स्कूल नहीं आने वाले विद्यार्थियों के होंगे ऑनलाइन यूनिट टेस्ट। तो एक और पंद्रह फरवरी से स्कूल खुलने के बाद भी अगर दसवीं और बारहवीं कक्षा के विद्यार्थी स्कूल नहीं आते हैं तो उनके ऑनलाइन यूनिट टेस्ट होंगे। उच्च शिक्षा निदेशालय ने 6 जनवरी को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के साथ हुए विद्यार्थियों के संवाद से मेरे सुझावों को लेकर निर्देश जारी कर दिए हैं। फैसला लिया गया कि मार्च में प्रस्तावित प्री बोर्ड परीक्षाओं से पहले दोनों कक्षाओं के विद्यार्थियों के ऑनलाइन और ऑफलाइन टेस्ट, यूनिट टेस्ट लिए जाएंगे। प्री बोर्ड परीक्षा में कम लेने वाले, कम अंक लेने वाले जो है विद्यार्थियों की अप्रैल में एक्स्ट्रा क्लासें लगाई जाएंगी। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, पूरा पढ़ना चाहो तो पूरा आप पढ़ सकते हो। थोड़ा सा और बता देते हैं। यूनिट टेस्ट लेकर यूनिट टेस्ट व्हाट्सएप के माध्यम से लिए जाएंगे। जो विद्यार्थी स्कूल आएंगे उनके टेस्ट कक्षा में लिए जाएंगे और जो नहीं आएंगे उनके टेस्ट दोस्तों ऑनलाइन ही लिए जाएंगे। इसके अलावा स्कूल खुलने पर अप्रैल 2020 में पढ़ाए गए सिलेबस की रिवीजन शुरू करने को भी कहा गया है। तो ये दोस्तों आपके टेस्ट होंगे, ठीक है। जो जाएगा स्कूल उनके स्कूल में, और वो नहीं जाएंगे तो उनके ऑनलाइन ही यूनिट टेस्ट होंगे, ठीक है। पूरा पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। पंचायत सचिव भर्ती के लिए अब आवेदन की तारीख दोस्तों बढ़ा दी गई है, इकतीस इसकी अभी जनवरी जो है लास्ट डेट कर दी गई है, ठीक है। ये आपको मैं कल भी बता चुका हूँ, बट शायद उसका नोटिफिकेशन नहीं गया है, तो ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी के लिए, ठीक है। बट हालांकि फ़ीस का कुछ आइडिया नहीं कि फ़ीस कम हुई या नहीं हुई है, क्योंकि ये फ़ीस था, फ़ीस का तो ही सारा चक्कर था, है ना। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे सब्सक्राइबर या स्टूडेंट्स ऐसे थे जो फ़ीस की वजह से ही फॉर्म नहीं भर रहे थे। अगर इन्होंने अभी भी फ़ीस कम नहीं की होगी तो फिर क्या फ़ायदा डेट बढ़ाने का, ठीक है। डेट बढ़ाने तो बढ़ाने का फ़ायदा तब है अगर इन्होंने फ़ीस भी कम की हो, है ना। तो अभी देखते हैं क्या इनकी तरफ से कोई अपडेट आती है नहीं आती है फ़ीस को ले, ले, लेके, ठीक है। दो सौ उनतालीस टोटल नंबर ऑफ पोस्टें हैं यहाँ पे, ठीक। चलिए देखते हैं कब तक इनकी बोला तो है कि फ़ीस कम होगी, अब फिर से देखते हैं कौन कौन वेट यहाँ पे कर रहा है फ़ीस कम होने का और कौन कौन भर देगा अभी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही दोस्तों, B Ed H P B Ed counselling से रिलेटेड आपके लिए एक अपडेट है, ठीक है। तो ये दोस्तों अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी है तो एच पी यू ने जो है एक नोटिफिकेशन, ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया है, चाहे आपको उसमें कुछ भी पूछना है, ठीक है। चाहे आपको ये पूछना है कि हमने पहली काउंसलिंग में अप्लाई किया था और क्या हम सेकंड में कर सकते हैं, ठीक है। या आपको ये जानना है कि आप पहली काउंसलिंग में अप्लाई आपने नहीं किया था, सेकंड में कर सकते हैं। कोई भी अगर आपको सवाल है बीएड से रिलेटेड, ठीक है, H P B Ed counselling से रिलेटेड, तो आप इन कॉन्टैक्ट नंबर्स के ऊपर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन, ठीक है। ये आप देख सकते हो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। और दोस्तों यहाँ पे कमेंट आ रहे थे कि काउंसलिंग कब से स्टार्ट है दोस्तों, इक्कीस यानी कि आज से काउंसलिंग स्टार्ट है, ठीक है। तो ये चार नंबर यहाँ पे दिए गए हैं, एक का नहीं लगेगा, दूसरे का नहीं लगेगा, तीसरे का तो लगेगा लगेगा, ऐसा थोड़ी होगा ना। तो आप इनमें से किसी को भी कांटेक्ट कर लेना, कोई भी जानकारी आपको चाहिए। ये स्पेशल यूनिवर्सिटी की तरफ से नंबर्स अपलोड किए गए हैं, कल ही नोटिफिकेशन ये अपलोड किया गया था, स्पेशल नोटिफिकेशन है। तो 21 जनवरी यानी कि आज से आपके सेकंड राउंड की काउंसलिंग स्टार्ट है और कल तक चलेगी। उसके बाद आपका रिजल्ट आएगा 23 को और 24, 25, 26 को आपको कॉलेज अलॉट हो जाएंगे, ठीक है। कॉलेज में आपको रिपोर्ट करने के लिए जाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, तो इस ये नंबर आप ध्यान से देख लो। किसी को कोई भी दिक्कत है HPU B.ED से रिलेटेड कुछ पूछना है, चाहे छोटा सा ही सवाल हो, आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, बिल्कुल कंफर्म यहाँ से आपको हो जाएगा, ठीक है। तो ये देख लो ना आप। और यहाँ पर दोस्तों एक और मैं बात बता दूँ यहाँ पे पीजी वालों के लिए थोड़ा सा। तो दोस्तों पीजी वालों के लिए फिर से मैं बता रहा हूँ कि यहाँ पे नोटिफिकेशन आ चुका है कि आप अपने फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएशन वाले। और यहाँ पे कमेंट आ रहे थे कि हमने हम भी भर सकते हैं फर्स्ट सेमेस्टर वाले। दोस्तों आपको यहाँ पे जो है एचपीयू में कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा, कंफर्म करना पड़ेगा, या अपने टीचर से कंफर्म करो, ठीक है। और दूसरा कि किसी के फॉर्म भर रहे हैं किसी के नहीं भर रहे हैं, दोस्तों ऐसा तो हो नहीं सकता कि किसी के भर रहे हो किसी के नहीं भर रहे हो, ठीक है। अगर लिंक ओपन होगा तो सभी के भरे जाएंगे। तो कल मुझे कमेंट आया था कि हम मैंने पूछा था कि मतलब भर रहे हैं पीजी के फॉर्म, ओपन हो गया लिंक या नहीं, तो उन्होंने कहा था कि भर भर रहे हैं। तो दोस्तों कईयों को पता नहीं क्या मतलब समझ नहीं आ रही कि उनकी आईडी में क्या दिक्कत आ रही है, तो उनको तो कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा फिर एचपीयू से, क्योंकि उन्होंने बोला था कि फॉर्म भरना स्टार्ट हो गए हैं, क्योंकि कईयों ने फॉर्म भर भी दिए हैं। तो इस उस बेसिस के ऊपर मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप जो है अगर आपकी आईडी लॉगिन नहीं हो रही, कोई दिक्कत आ रही है, तो आपको एचपीयू से जल्दी से जल्दी कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि आठ फरवरी उसकी लास्ट डेट है। अगर ऐसे ही रहा तो फिर आप कब भरोगे, ठीक है। इतना दिन थोड़ी वो लगाते हैं लिंक ओपन करने के लिए, ठीक है। तो आप एच पी से कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट कर लेना कि हमारी आईडी ओपन नहीं हो रही, और अगर आप फ्रेशर हो पहले सेमेस्टर के अगर आपने एग्ज़ाम देने हैं तो किस तरह से देने हैं। और एक और था यहाँ पे कि ऑफलाइन एग्ज़ाम के लिए, तो जिन्होंने ऑफलाइन दिए हैं आई थिंक उनके ऑफलाइन ही भरते हैं, बट आप एक बार फिर से एच पी से कंफर्म कर लेना। मेरे हिसाब से जिन्होंने ऑफलाइन भरे हुए हैं ना पहले एग्ज़ाम, तो उनके ऑफलाइन ही एग्ज़ाम भरते हैं, ठीक है। तो आप एक बार एच से कंफर्म कर लेना। और दोस्तों ये थी आज की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स, और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.